Hello everybody, welcome to my channel. तो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों को इस वीडियो में पाइथन की मदद से Facebook messenger को Automate करना सिखाऊंगा। यानी कि आप फेसबुक में किसी एक स्पेसिफिक पर्सन को 100 बार, 1000 बार, 500 बार, जितना आपका मन होगा उतनी बार आप मैसेज को सेंड करा सकते हैं, वो भी बिना टाइप किए। और इसकी मदद से आप अपने फ्रेंड से प्रैंक भी कर सकते हैं। और सबसे अच्छी बात तो ये है कि आप इस, इस काम को पाइथन में सिर्फ 4 लाइन की कोड की मदद से कर सकते हैं। तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं और कोड बनाते हैं। Welcome to the Python station. तो सबसे पहले मैं आपको यहाँ पर बता दूं कि हमें Facebook messenger को Automate करने के लिए यहाँ पे एक पैकेज को इंस्टॉल करना पड़ता है, उसका नाम है pyautogui। तो किसी भी पैकेज को इंस्टॉल करने के लिए हम टर्मिनल में जाते हैं और टर्मिनल में जाके हम दो वर्ड लिखते हैं। पहला वर्ड होता है पिप और इंस्टॉल। किसी भी पैकेज को इंस्टॉल करने के लिए हम यहाँ पे दो वर्ड जरूर लिखते हैं, पिप इंस्टॉल। फिर जिस भी पैकेज को आपको यहाँ पे इंस्टॉल करना है उसका नाम लिख देते हैं। हमें pyautogui इंस्टॉल करना है तो हम पिप इंस्टॉल pyautogui लिख देंगे। जैसे आप पिप इंस्टॉल pyautogui लिख देंगे फिर आपको एंटर प्रेस करना है। जैसे आप एंटर प्रेस करेंगे तो ये pyautogui पैकेज आपका यहाँ पे इंस्टॉल हो जाएगा। मैंने यहाँ पे पहले से इंस्टॉल कर रखा था, इसीलिए हमें यहाँ पर रिक्वायरमेंट ऑलरेडी सेटिस्फाइड दिखा रहा है। अब आपका जैसे ही यहाँ पे पैकेज इंस्टॉल हो जाएगा फिर आपको क्या करना है, आपको अपने कोड के अंदर इसको इंपोर्ट करना है इस पैकेज को। तो उसके लिए हम यहाँ पे इंपोर्ट लिखते हैं और पैकेज का नाम लिखते हैं, इंपोर्ट pyautogui। ये हमारा कोड के अंदर इंपोर्ट हो गया है। अब अब हम इस पैकेज को यूज़ कर सकते हैं। अब नेक्स्ट लाइन में हम लूप चलाएंगे। लूप इसलिए चलाएंगे क्योंकि हम चाहते हैं हमारा मैसेज तब तक सेंड होता रहे जब तक हम इसे स्टॉप ना करें। तो हम लूप यहाँ पे वाइल लूप चलाएंगे। तो हम यहाँ पे वाइल लिख देंगे और ट्रू लिख देंगे। ट्रू इसलिए लिखेंगे क्योंकि हम चाहते हैं कि हमारा मैसेज तब तक सेंड होता रहे जब तक हम इसे स्टॉप ना करें। तो हम यहाँ पे वाइल लूप लिख दिए। अब इसके अंदर आके हमें दो लाइन और लिखना है। एक चीज़ समझिएगा, जब आप फेसबुक पे मैसेज सेंड करते हैं तब सबसे पहले आपको मैसेज को टाइप करना पड़ता है, फिर उसके बाद एंटर क्लिक करना पड़ता है, तब आपका मैसेज सेंड होता है। तो वही दो काम आपको यहाँ पे भी करना पड़ेगा। कैसे करना पड़ेगा, सबसे पहले आपको पैकेज को कॉल करना पड़ेगा। तो पैकेज का नाम यहाँ पे लिख दीजिए। तो यहाँ पे पैकेज का नाम लिखने के बाद डॉट लगाइए, फिर यहाँ पे टाइप राइट लिखिए। टाइप राइट फंक्शन जो होता है ये क्या करता है, ये हमारे मैसेज को ऑटोमेटिक टाइप करने में मदद करता है। अब टाइप राइट लिखने के बाद इस ब्रैकेट के अंदर आपको मैसेज लिखना है जो कि आपको सेंड करना है। तो हमें मान लीजिए एग्जांपल के तौर पे हेलो करना है, ये हेलो मैसेज हमें सेंड करना है। तो ये टाइप राइट जो फंक्शन है ये क्या करेगा, ये हेलो जो मैसेज है अपने आप टाइप कर देगा जिसको भी आपको सेंड करना रहेगा। अब नेक्स्ट लाइन में क्या करना है कि हमें मैसेज लिख के फिर एंटर को प्रेस करवाना है ताकि हमारा मैसेज सेंड हो जाए। तो उसके लिए फिर हमें पैकेज को कॉल करना है, pyautogui कॉल कर लिए, डॉट किए, वहाँ पे प्रेस लिखना है। प्रेस करके ब्रैकेट के अंदर हमें एंटर लिखना है।
तो यहाँ पे फर्स्ट लाइन में क्या हो रहा है, हमारा जो मैसेज है वो ऑटोमेटिक टाइप होगा टाइप राइट फंक्शन की मदद से। फिर जैसे ही हमारा मैसेज यहाँ पे टाइप हो जाएगा, फिर यहाँ पे हम एंटर क्लिक करवा रहे हैं। तो यहाँ पे हमारा ये कोड बनकर तैयार हो गया है चाइल्ड लाइन में। अब इसे इसे आप डायरेक्टली ऐसे रन भी कर सकते हैं, लेकिन आप ऐसे रन करेंगे तो ये आपका लगातार मैसेज सेंड होता रहेगा। एक सेकंड में कम से कम 10-20 मैसेज आपका लगातार हेलो वर्ड सेंड हो जाएगा। लेकिन आप चाहते हैं कि जिसको आप मैसेज सेंड करना चाहते हैं तो उसको आप ये एहसास दिलाना चाहते हैं कि आप खुद से टाइप कर रहे हैं और उसे मैसेज सेंड कर रहे हैं, तब आप यहाँ पे एक चीज़ यहाँ पे इंपोर्ट करना पड़ेगा जो कि है टाइम। तो जो टाइम पैकेज होता है वो यहाँ पे पाइथन में इनबिल्ड होता है, तो इसे इंस्टॉल नहीं करना पड़ता। तो हम सीधा इंपोर्ट टाइम कर देंगे। इंपोर्ट टाइम करने के बाद हमें यहाँ पे जैसे मान लीजिए हमें जब मैसेज टाइप करना है तो उससे पहले हमें तीन सेकंड का टाइम लेना है, तो हम यहाँ पे टाइम डॉट स्लीप लिखेंगे। स्लीप यहाँ ब्रैकेट के अंदर हमें सेकंड लिखना पड़ता है कि कितना सेकंड रुकें, फिर उसके बाद हमारा मैसेज टाइप हो। हम मान लीजिए तीन सेकंड रुकना चाहते हैं तो ये तीन सेकंड लगाएगा, फिर उसके बाद हमारा मैसेज टाइप होगा। अब मान लीजिए मैसेज टाइप होने के बाद आप एक सेकंड और रुकना चाहते हैं, फिर उसके बाद सेंड करना चाहते हैं, तो फिर से यहाँ पे टाइम डॉट स्लीप कर दीजिए और यहाँ पे एक सेकंड लगा दीजिए। जितना आपका मन होगा उतना सेकंड आप यहाँ पे लगा सकते हैं। तो यहाँ हो क्या रहा है, पहले आपका तीन सेकंड लेगा, फिर उसके बाद मैसेज टाइप होगा, फिर एक सेकंड के बाद अब आपका मैसेज सेंड हो जाएगा। अब ये कोड आपका बन के तैयार हो गया है। आपको आगे क्या करना है देखिए, सबसे पहले आपको अपने फेसबुक को खोल लेना है ब्राउज़र में। अब जिसको आपको मैसेज सेंड करना है उसका आपको चैट बॉक्स खोल लेना है। इस तरह चैट बॉक्स खोल के आपका ध्यान रखिए कर्सर आपका यहाँ पे चैट वाले पे रहे। यहाँ पे इतना करने के बाद आप फिर से डायरेक्ट कोड में आ जाइए। यहाँ पे आपको सीधा रन करना है, जैसे आप रन करेंगे वैसे आपका सेंड मैसेज होने लगेगा। यहाँ पे हमने रन किया और तुरंत आप अपने ब्राउज़र पे आ जाइए। तो यहाँ देखिए तीन सेकंड लगाएगा, फिर मैसेज टाइप होगा। देखिए तीन सेकंड के बाद मैसेज टाइप हुआ, सेंड हो गया। फिर तीन सेकंड के बाद मैसेज टाइप होगा, फिर सेंड हो जाएगा। ये देखिए फिर तीन सेकंड लगाएगा, मैसेज सेंड हो जाएगा। इस तरह आपका लूप चलता रहेगा जब तक आप कोड को रोकेंगे नहीं। ये देखिए अपने आप मैसेज टाइप हो रहा है और सेंड होता चला जा रहा है। ये देखिए जितना आप सेकंड लगाएंगे उतना सेकंड का ये टाइम लेगा, फिर उसके बाद ये सेकंड, फिर ये सेंड हो जाएगा। तो जब तक आप ये कोड को रोकेंगे नहीं तब तक आपका मैसेज चलता रहेगा। ये देखिए अपने आप मैसेज हमारा टाइप होता चला जा रहा है। तीन सेकंड का टाइम ले रहा है, एक सेकंड के बाद एंटर हो जा रहा है। अब यहाँ पे आप जब तक इसको रोकेंगे नहीं तब तक ये रुकेगा नहीं। तो यहाँ पे हमने स्टॉप कर दिया है। अब यहाँ पे आके देखेंगे तो हम यहाँ पे मैसेज देखिए यहाँ पे सेंड नहीं हो रहा है, जब कोड हमने स्टॉप कर दिया है। तो इस तरह आप अपने Facebook Messenger का कोड बना सकते हैं ऑटोमेट करने के लिए। तो यहीं पे हमारी वीडियो एंड होती है। उम्मीद है आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको इस वीडियो में कुछ भी अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, और अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि मैं इसी तरह इंटरेस्टिंग पाइथन से रिलेटेड वीडियोस लाता रहूँगा। टिल then good bye, मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you.